नमस्कार, इस वीडियो में हम IGNOU की थ्री न्यू टॉपिक के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे रिवोल्यूशन रिजल्ट के बारे में, इसके बाद बात करेंगे बीएससी प्रैक्टिकल एग्जाम्स के बारे में, इसके बाद हम बात करेंगे Hall Ticket के बारे में, जो कि जैसा कि आप जानते हैं कि कल IGNOU की ओर से Hall Ticket जारी कर दिया गया था और उसके साथ साथ आपको प्रमोशन भी दिया गया था दिया गया था। मतलब Hall Ticket के साथ साथ IGNOU स्टूडेंट को प्रमोशन भी दिया गया था उसके बारे में। तो ये सभी स्टूडेंट के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा, एंड तक देखिएगा। और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं revaluation result की, जो कि आप देख सकते हैं कि revaluation result की 28 जनवरी 21 तक का अपडेट कर दिया गया है और इससे पहले 27 जनवरी 21 तक का अपडेट था। तो आप अपना revaluation result को चेक कर सकते हैं। इसके बाद हम बात कर लेते हैं बीएससी स्टूडेंट के लिए, जो कि आप देख सकते हैं कि guidelines for conduct of lab examination of lab course of BSc programmes in old scheme. जो स्टूडेंट बीएससी प्रोग्राम्स में लैब का एग्ज़ाम देना चाहते हैं और वह ओल्ड स्टूडेंट है, पुराने स्टूडेंट हैं, तो उनके लिए लैब के लिए शेड्यूल जारी कर दिया गया है। तो आप अपना यहाँ से चेक कर सकते हैं, जो कि आप देख सकते हैं कि ये जो है ये date sheet for examination laboratory course के लिए है, जो कि आप देख सकते हैं लाइफ साइंस साइंस का जो है ये यहाँ पर आपका डेट मेंशन है, कब आपका डेट है वो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। इसके बाद है फिजिक्स का, तो आप अपना देख सकते हैं फिजिक्स का कब से आपका एग्जाम है बीएससी वाले स्टूडेंट के लिए। इसके बाद आप देख सकते हैं केमिस्ट्री का आपका कब से एग्जाम है, ये लैब का एग्जाम है, तो आप देख सकते हैं। इसके बाद ये मॉर्निंग सेशन का है और यहाँ पे इवनिंग सेशन का है, तो आप अपना यहाँ से चेक कर सकते हैं। इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। अब हम बात कर लेते हैं प्रमोशन वाले Hall Ticket के बारे में। तो इसका लिंक जो है IGNOU की ओर से कल ही जारी कर दिया गया था, लेकिन बीच में इसको फिर अंडर मेंटेनेंस के लिए कर दिया गया था। इसके, इसका लिंक जो है फिर अंडर मेंटेनेंस में चला गया था, तो लेकिन फिर से इसको ओपन कर दिया गया है। अभी अभी इसको फिर से दोबारा से इस लिंक को ओपन कर दिया गया है। तो आप अपना यहाँ से नाइन डिजिट का या टेन डिजिट का इनरोलमेंट नंबर डाल के आप अपना प्रोग्राम को सेलेक्ट के इसके बाद सबमिट करके आप अपना Hall Ticket को डाउनलोड कर सकते हैं पुनः। तो हमने एक लड़का को, लड़का के प्रोग्राम को, Hall Ticket को डाउनलोड करके रख लिया है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं, कल भी हमने बात किया था कि किन स्टूडेंट को Promote किया जाएगा और किन स्टूडेंट को नहीं Promote किया जाएगा। तो आपको सिंपल समझना है, आपको कुछ नहीं करना है। देख लीजिए यहाँ पर आपका जो है रेड कलर से लिखा हुआ है, तो रेड कलर से जितने भी रेड कलर के नीचे प्रोग्राम लिखा हुआ है, जो कि आप देख सकते हैं कि M C S zero thirty one, M C S zero thirty two, M C S zero thirty three, इसके बाद M C S zero thirty four, M C S zero thirty five. तो इतना जो कोर्स है इन कोर्स को Promote कर दिया गया है। सो आप यहाँ पर देख सकते हैं इन्होंने एग्ज़ाम फॉर्म भरा है इन कोर्स के लिए, लेकिन इनको Hall Ticket में मेंशन नहीं किया गया है, इस बॉक्स में मेंशन नहीं किया गया है, इसको डायरेक्ट प्रमोशन दे दिया गया है। और एक और बात, जो स्टूडेंट चाह रहे थे कि हमको प्रमोशन नहीं चाहिए उनको भी Promote कर दिया गया है, ये सबके लिए बराबर है। तो आप अपना यहाँ से देख सकते हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं जो ये कोर्स में यहाँ पर जो बॉक्स में मेंशन है ये कोर्स, तो उसको एग्ज़ाम देना है, और यहाँ पर जो रेड कलर के नीचे है उसको आपको एग्ज़ाम देना नहीं है, इसको आपको Promote कर दिया जा गया है। तो अब हम बात कर लेते हैं इसके कुछ इंस्ट्रक्शन के बारे में, जो कि आप देख सकते हैं ये जो इंस्ट्रक्शन है ये पहले पहले के ही तरह ये इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि आपको किस तरह से आइडेंटिटी कार्ड ले जाना है, कैलकुलेटर ले जाना है, नहीं ले जाना है, इस तरह का इंस्ट्रक्शन है। तो आप यहाँ से देख सकते हैं। इसके बाद बात कर लेते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के बारे में कि किन स्टूडेंट को मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो भी प्रोग्राम है आपका यहाँ पर बीपीपी, ये सब जितने भी कोर्स है जो कि आप देख सकते हैं दस नंबर पॉइंट्स में, जैसे बीडीपी हो गया, बीडीएस हो गया, जितने भी इसके अंदर कोर्स सब है, इन सभी कोर्स को जो है एमसीक्यू क्वेश्चन आएगा। तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो यही सब इस वीडियो में था कि IGNOU की ओर से जो Hall Ticket जारी किया गया था उसको अंडर मेंटेनेंस में कर दिया गया था, तो उसको फिर से रीओपन कर दिया गया है। तो आप अपना Hall Ticket को डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए।